हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। हमारी आज की कहानी का नाम है रोटी। रोटी बनाना आसान है बहू, पर कमाना मेहनत लगती है, खून पसीना एक करना पड़ता है, तब जाकर दो वक्त की रोटी नसीब होती है। और एक तुम हो जो पति की कमाई का मोल नहीं समझती, रोज एक ना एक रोटी डस्टबिन में नजर आती ही आती है। अरे जितनी ज़रूरत है उतनी ही बनाया करो, पर नहीं, रोज खाने से ज़्यादा बना लोगी फिर बर्बाद करोगी। दरवाजे के बाहर रखे डस्टबिन में झांक कर देखा तो संध्या की सास को डस्टबिन में कुछ रोटियां नजर आईं, जिसे देख सास का पारा सातवें आसमान पर था। सास की बड़बड़ चालू थी और इधर संध्या रसोई में काम करती हुई चुपचाप सुन रही थी, क्योंकि सुबह सुबह सास की बातों का जवाब देना मतलब अपना ही दिमाग खराब करना, इसलिए संध्या जवान लड़ाकर घर का माहौल खराब नहीं करना चाहती थी। रही बात बासी रोटी की, तो यह तो करीब रोज का है। मायके में जो ताज़ी गर्म रोटी ही खाती थी, ठंडी रोटी जिसे पसंद ही नहीं थी, वो संध्या ससुराल में बासी रोटी खाने को मजबूर हो जाती है। पर कभी कभी ज़्यादा रोटी बच जाए तो संध्या करे भी तो क्या। लीजिए माँ जी, नाश्ता कर लीजिए। नाश्ते की थाली जिसमें दो रोटी, सब्जी और दही थी, सास की ओर बढ़ाती हुई बोली तो सास ने पहले पेट पर हाथ फेरा, फिर मुंह नाक बनाती हुई बोली, बहू आज एक ही रोटी रहने दे, एक वापस ले जा, सुबह से तनिक गैस हो रही। सास की बात सुन संध्या ने एक रोटी थाली से निकालकर रोटी डिब्बे में वापस रख दी। तभी देवर जी नाश्ते की टेबल पर बैठते ही बोले, भाभी आज रोटी नहीं खाऊंगा, बहुत देर हो रही है, बस एक गिलास दूध ही दे दीजिए। देवर की सुन संध्या ने दूध का गिलास सामने रख दिया। थोड़ी देर में पति दफ्तर जाने के लिए तैयार होकर खाने की मेज पर आते ही बोले, धत तेरी की, मैं बताना ही भूल गया, आज दफ्तर में नाश्ते की पार्टी है, इसलिए मैं नाश्ता नहीं करूंगा। इस तरह सुबह सवेरे नाश्ता बनाने में संध्या ने जो मेहनत की वो बर्बाद गई। उस पर से सासू माँ का ताना सुनना पड़ा सो अलग। जब सास ने नाश्ता खत्म किया तब संध्या रोटी के डिब्बे को जस का तस रसोई में रख आई। दोपहर को सभी खाने के लिए खाने की मेज़ पर बैठे थे कि तभी संध्या ने सुबह की रोटी सबकी प्लेट में डालनी शुरू कर दी। माँ जी ये आपकी सुबह की रोटी, ये देवर जी की और ये पति देव आपकी रोटी जो आप लोगों ने सुबह नहीं खाई थी। संध्या बोलती हुई सबकी थाली में रोटी परोस रही थी, पर इधर सासू माँ गुस्से में संध्या को देख रही थी और फिर बिना देर लगाए तपाक से बोली, ये क्या बहू, हाड़ तोड़ काम करने वाले मेरे बेटे को दोपहर के खाने में सुबह की बासी रोटी क्यों परोस रही, चावल नहीं बनाया क्या? माँ जी आप ही तो कहती हैं रोटी बनाना आसान है, कमाना बहुत मुश्किल। अब इतनी बची रोटियां मैं रोज़ रोज़ अकेली तो नहीं खा सकती और ना ही फेंक सकती हूँ, इसलिए आप सभी की प्लेट में परोस दी। वैसे माँ जी बासी ठंडी रोटी मुझे भी बिल्कुल पसंद नहीं, पर फिर भी खा लेती हूँ। वो बात अलग है कि पेट से ज़्यादा रोटियाँ बच जाएं।
तो डस्टबिन में फेंकने के अलावा कोई चारा नहीं बचता। वैसे अगर आप लोगों ने नाश्ता बनाने में पहले ही बता दिया होता तो इतनी रोटियां नहीं बचती। खैर, अब बच गई हैं तो सभी को मिलकर खानी ही पड़ेंगी, वरना आप ही कहेंगी रोटी बनाना आसान है, कमाना मुश्किल। संध्या की सुन सासू माँ को मन ही मन गुस्सा तो आ रहा था, पर संध्या गलत तो नहीं कह रही थी, इसलिए बहू का पक्ष लेती हुई बोली, बहू सही कह रही है, आज के बाद जिसे नहीं खाना हो वो पहले बता दिया करे ताकि अन्न की बर्बादी ना हो। माँ की सुन दोनों बेटों ने सहमति में सिर हिलाया। संध्या का तर्क सुन उस दिन सभी ने चुपचाप रोटी खा ली और उस दिन के बाद से अब जब जिसे नहीं खाना वो पहले ही बता दिया करता और संध्या को सासू माँ के तानों के साथ साथ बासी ठंडी रोटी खाने से भी मुक्ति मिल गई। आशा करती हूँ दोस्तों आपको हमारी कहानी ज़रूर अच्छी लगी होगी। धन्यवाद।